दोस्तों, आज के इस मार्केट को देख के बिल्कुल भी ये समझने की गलती मत कीजिएगा कि मार्केट बहुत ज़्यादा सिंपल था। मार्केट ने गैप डाउन ओपनिंग दिया, सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आ गया। कितना सिंपल एनालिसिस होगा, राइट? लेकिन ऐसा असल में हुआ नहीं। ये एक ऐसा मार्केट है जो कि आपसे सब कुछ लेने के लिए काफ़ी है ये मार्केट। आज का आप लाइव ट्रेड का वीडियो देखिएगा किस तरीके से मुझे मार्केट ने ट्रैप किया एंड मल्टीपल टाइम मुझे मार्केट ने बुलाने का ट्राई किया। आज मार्केट का मेन मोटिव था कि मैंने जितना भी पैसा दिया है ना, वो सबको मुझे लेना है। वही मोटिव को लेके आज मार्केट आया था। मेरी जगह में आप होते ना तो आप मल्टीपल यहाँ पे ट्रेड्स करते एंड आपका ब्रोकरेज भी ज्यादा लग जाता एंड बहुत ट्रैपिंग तरीके से मार्केट आपको यहाँ पे फंसा सकता था। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, मॉर्निंग के टाइम में नौ बज के पैंतालीस मिनट पे मैंने एक ऑर्डर इनिशिएट किया समवेयर अराउंड ये कैंडल को देख के। तब ये कैंडल यहाँ पे पॉजिटिव बन रहा था। मैंने इस कैंडल को देख के एक बाइंग का ऑर्डर प्लेस किया, लेकिन जैसे ही मैंने बाइंग का ऑर्डर प्लेस किया ना, अगले ही पल कैंडल कुछ इस तरीके से बन गया, मतलब बिल्कुल एक स्कैम टाइप का हो गया मेरे साथ में। एंड इस तरीके से मार्केट गिरने लगा ना कि मुझे यहाँ पे स्क्वायर ऑफ करना पड़ा, लॉस ह्यूज दिख रहा था मुझे। एंड पता नहीं आज प्रीमियम भी नहीं बढ़ना चाह रहा था। मैंने यहाँ पे स्ट्रेट को लॉस में स्क्वायर ऑफ कर दिया। फिर दोबारा से मार्केट ने एक हेवी बुलिशनेस शो किया। अगर आप देखेंगे इस कैंडल को तो हेवी बुलिश कैंडल है ये। फिर दोबारा से मैंने यहाँ पे बाइंग अपॉर्चुनिटी को आइडेंटिफाई किया एक प्रॉपर एसएल के साथ में। फिर मार्केट यहाँ से ऊपर जाने का ट्राई किया। अगर आप यहाँ पे कैंडल्स के बिहेवियर को देखेंगे ना तो ये बाइंग का कैंडल है। फिर मार्केट काफी टाइम तक इसी लेवल पे साइलेंट हो गया, हम लोगों का प्रीमियम बहुत ज्यादा गलने लगा। फिर उसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे ग्यारह बज के पांच मिनट पे कुछ ऐसा मूव मार्केट ने दिया ना कि हम लोगों को दोबारा से यहाँ पे स्क्वायर ऑफ करना पड़ा। ह्यूज लॉसेस दिख रहे थे हम लोगों के। मतलब इतना दिक्कत आया ना मुझे आज के इस मार्केट में काम करने में। जब तक आप लाइव ट्रेड को देखेंगे नहीं ना, आपको समझ में नहीं आएगा। देखिए मार्केट बन जाने के बाद मार्केट आपको बहुत ज्यादा इजी लगेगा देखने में, लेकिन Live Market पे जो बंदा काम करता है ना, आप लोग भी Live Market में काम करते हैं, मार्केट से कुछ पैसा अर्निंग करने के लिए आप लोग मेहनत करते हैं, लेकिन ऐसा मार्केट भी आ जाता है ना जो आपसे सब कुछ लेने के लिए तैयार रहता है। बहुत लोग मुझे बोलते सर आप लाइव में आके हमें बताइए, कुछ सिखाने का ट्राई कीजिए। लाइव में आके मैं बहुत ईजिली बोल सकता हूँ कि यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, मार्केट ने कितना अच्छा सपोर्ट लिया एंड आपको बेनिफिट दे दिया। लेकिन जैसे ही आप ट्रेड खुद ट्रेड करते हैं ना तो आपको समझ में आता है वो चीज। इसीलिए लाइव में आके बकवास करना एंड लाइव में आके ऑर्डर को पंच करना एंड उस ऑर्डर को मैनेज करना उतना ही डिफिकल्ट है, ये कोई नहीं कर पाएगा एंड ना ही कोई आपको दिखाएगा ये चीज, क्योंकि वो दो दिन भी प्रॉफिटेबल नहीं बन पाएंगे। एंड आप सोचते हैं कि मार्केट बहुत ज्यादा सिंपल है, कुछ भी लोग बोलेंगे एंड हम लोग यहाँ पे खरीद बेच लेंगे। Live streaming में सिर्फ दो दिन ट्रेड करने बोलिए, सारा हवा निकल जाएगा। दो दिन में एक भी दिन प्रॉफिटेबल नहीं बन पाएंगे वो लोग। सो बता देना बहुत इजी लगता है, लेकिन Live Market में काम करना उतना ही डिफिकल्ट होता है। आप लोग भी काम करते हैं, इसीलिए मैं इस चीज को रियलाइज कर पाता हूँ कि आप लोगों को कितनी सारी डिफिकल्टीज फेस करनी पड़ रही है। एंड सेम चीज मैं भी फेस कर रहा हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा आप लोग एंड सीखने का ट्राई कीजिएगा।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक और नया दिन एंड एक और नई एनालिसिस। आज हम लोगों की ट्रेडिंग सीरीज का डे 25 है। डेट है आज का एटीन्थ ऑफ सितंबर, आज मंडे है। एंड फ्रेंड्स, प्रीवियस में कुछ ट्रेड्स को आप लोगों ने देखा, बहुत ही क्विक स्कैल्पिंग हम लोगों ने किया एंड मार्केट से एग्जिट हो गए प्रॉफिट को लेके। मैं अर्ली मॉर्निंग पे ट्रेड फाइंड आउट करने का ट्राई करता हूँ, ट्रेड अपॉर्चुनिटी मिलता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मिलता है या फिर अगर लॉस या प्रॉफिट हो जाता है तो और मैं चार्ट को देखना पसंद नहीं करता हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, जितना ज्यादा हम लोग देखेंगे ना, हम लोग सोचते हैं कि हम लोग पैसा बहुत ईजिली बना लेंगे, लेकिन एट the end हम लोगों का रिजल्ट यहाँ पे लॉस में ही निकल के आता है डे के एंड में फिर। तो इसलिए ट्राई कीजिए डेली में एक ट्रेड करने का, या फिर अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो मैक्सिमम दो ट्रेड, उससे ज्यादा अगर आप कर रहे हैं तो आप सही चीज नहीं कर रहे हैं as a intraday player, intraday thinking. So अभी स्टिल वेट करेंगे, मार्केट को ओपन होने देंगे। आज मार्केट को ना ओपन होने के बाद थोड़ा सा हम लोग ड्राइव मोड पे जाने देंगे, क्योंकि अगर आप देखेंगे कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर गया हुआ है, ड्राइंग्स अगर हम लोग रिमूव करेंगे कंटिन्यूसली ऊपर गया हुआ है विदाउट एनी प्रॉपर करेक्शन, तो मे बी मार्केट थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी आज क्रिएट कर सकता है मंडे के दिन में। मार्केट ऊपर गया, करेक्शन लिया, फिर ऊपर गया विदाउट एनी करेक्शन, यहाँ पे कोई करेक्शन नहीं हुआ। मार्केट ने पॉज मोड तो लिया लेकिन करेक्शन नहीं लिया, समझिएगा बात को। फिर मार्केट अगेन चलना स्टार्ट किया, हल्का सा करेक्शन लिया, कोई करेक्शन नहीं होता है, इसको रिट्रेसमेंट ही कह सकते हैं हम लोग। फिर मार्केट अभी इस जोन के आसपास में जाकर साइलेंटली देखिए बिहेव कर रहा है, तो मे बी मार्केट थोड़ा सा वॉलेटिलिटी क्रिएट करे या फिर कुछ दिन बाद थोड़ा बहुत हम लोगों को फॉल भी देखने को मिले। एक बात को हमेशा ध्यान में रखिएगा, जो मार्केट बढ़ता है तेजी से वो मार्केट गिरता भी तेजी से है, इसलिए कभी भी ये मत प्लान कीजिएगा कि हाँ मार्केट बढ़ता ही चला जा रहा है, हम लोग सिर्फ और सिर्फ बाइंग का ही ट्रेड करते जाएंगे। नहीं सर, हम लोग सेलर्स भी बनेंगे मार्केट में and only selling and selling करते हुए जा सकते हैं मार्केट में भी, ठीक है। तो ये भी पॉसिबिलिटी है, सो हमें ध्यान रखना है हर चीज़ों का, हर कंडीशन का हमें ध्यान रख के ही मार्केट में काम करना है। सो अभी स्टिल वेट करेंगे, चार्ट को हम लोग सेव कर देंगे, आप लोग ऑब्जर्व कीजिएगा। मार्केट ओपन होगा, ओपन होने के बाद मार्केट को हम लोग ड्राइव होने के लिए छोड़ देंगे, कुछ देर मार्केट ड्राइव होगा, उसके बाद ही कुछ प्लान बनाएंगे, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे सो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सो टाइम हो रहा है 9:15, मार्केट ओपन होते ही थोड़ा बहुत यहाँ पे नेगेटिविटी शो हो रहा है। कोई भी सपोर्ट देख के हम लोग बाइंग पे नहीं जाने वाले हैं, क्योंकि सपोर्ट का ब्रेकडाउन होने की प्रोबेबिलिटी हाई है एंड कोई भी प्रॉपर एक रेजिस्टेंस देके हम लोग सेलिंग में नहीं जाएंगे। देखिए अगर यहाँ पे सपोर्ट है तो इसके नीचे में भी एक सपोर्ट है, गैप फिलिंग वाला एरिया। तो यहाँ पे जितने भी सपोर्ट्स अभी फिलहाल है ना, इन सभी सपोर्ट्स में मार्केट थोड़ा सा कंफ्यूजिंग जोन में जाने का ट्राई कर सकता है, इसीलिए थोड़ा बहुत ऊपर नीचे वॉलेटिलिटी मार्केट क्रिएट कर सकता है, ठीक है। ऊपर के लेवल्स पे भी रेजिस्टेंस है, वैसे बड़े वाले टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली मैं इसको थोड़ा बहुत रेंज मार्केट ही मानूंगा। अगर आप देखेंगे 15 मिनट पे तो दिस इज आवर रेंज, यहाँ पे मार्केट का एक रेंज होगा, ठीक है, ऊपर के साइड में भी एंड नीचे के साइड में भी मल्टीपल सपोर्ट है एंड मल्टीपल रेजिस्टेंस है मार्केट का। तो मे बी मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आके थोड़ा बहुत सपोर्ट लेगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा। तो ट्रेंडिंग में भी होने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी कम है। हम लोग ट्रेंडिंग मार्केट पे ही पैसा बना सकते हैं। अगर साइडवे मार्केट थोड़ा बहुत हुआ तो उसमें थोड़ा बहुत हम लोगों को दिक्कत वगैरह आती है। वेट करेंगे हम लोग, मार्केट को ऑब्जर्व कीजिएगा आप लोग।
थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है 9:35, स्कैल्पिंग का टाइम तो आ चुका है ट्रेडर्स, लेकिन यहाँ पे हम लोग कुछ भी वैसे प्लान नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे सपोर्ट है, सपोर्ट का ब्रेकडाउन शो हुआ, लेकिन सपोर्ट को यहाँ पे प्रॉपरली सस्टेन कर लिया। लेकिन ज़रा एक मिनट, अगर मार्केट ने इस सपोर्ट को सस्टेन कर लिया है तो फिर यहाँ पे ये क्या चीज़ है? हम्म, ये क्या चीज़ है भाई? ये सेलिंग की तरफ में क्यों इंडिकेट कर रहा है? अगर आप देखेंगे तो ऊपर में सेलर्स कैसे आए मार्केट में, फिर एक बुलिशनेस शो किया गया, मतलब मार्केट में सेलर्स भी हैं क्या? एंड बायर्स ये शो करना चाह रहे हैं क्या कि हाँ मैं सही में ऊपर जाने वाला हूँ, एंड ऊपर में जाके सेलर्स हावी हो जाए मार्केट में, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। सो हमें ध्यान रखना है, ठीक है जाने देंगे ऊपर, जितने भी लोगों को बाय करना है ना बाय करने दीजिए, ऊपर जाएगा मार्केट ना, जाने देंगे ऊपर, देखते कहाँ तक मार्केट ऊपर जा रहा है। रिट्रेसमेंट के लिए अगर हम लोग चेक करेंगे यहाँ पे as per our Fibonacci retracement, यहाँ पे जो मार्केट ने हाई लगाया है ना 20,200 का एंड आज वाला, तो यहाँ पे पॉइंट थ्री का एक रिजेक्शन एरिया फिलहाल मार्केट को मिल रहा है। ये देखिए ये वाला एरिया, ठीक है, ये लोअर हाई का भी पॉइंट बन सकता है, और अगर इसको भी ब्रेकआउट दिया मार्केट तो इजीली यहाँ से और थोड़ा सा मार्केट ऊपर जा सकता है एटलीस्ट पॉइंट फाइव तक, ठीक है। इसका प्राइस कितना आ रहा है हम लोगों का, 20,175 और 74 के बीच में आ रहा है, ठीक है। इस लेवल को सबसे पहले आप लोग मार्कआउट कीजिए। यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट दे रहे हैं ना, हाँ यहाँ पे ब्रेकआउट देने दीजिए, ब्रेकआउट देके अभी ऊपर जाएगा मार्केट थोड़ा सा मे बी, तो ऊपर के जोन को मार्कआउट कर लेंगे वन से मिनट, हाँ इस जोन को आप लोग मार्कआउट कर लीजिए। एंड यहाँ पे हम लोग इसका कलरिंग दे देते हैं थोड़ा नेगेटिव वाला, एंड इसको हम लोग करेंगे क्लोन। क्लोन में इधर भी हम लोग टच करवाएंगे, ये देखिए इधर भी हम लोगों का पॉइंटिंग है ये वाला, जो कि इसको वैलिड कर सकता है। काफी सोच समझ के हम लोगों को प्लान करना पड़ेगा। क्लोन करेंगे एंड इधर भी देखिए, ये देखिए मल्टीपल टाइम इस रेजिस्टेंस को मार्केट प्ले आउट कर सकता है। मे बी अभी थोड़ा सा मार्केट ऊपर जाए, यहाँ पे जाने के बाद कुछ एक्टिविटी डिसीजन प्लान करे, ऊपर जाए, ठीक है, फिर यहीं से नीचे आ जाए, बहुत कुछ प्लान हो सकता है। आप लोग वॉच करिएगा मार्केट को। स्टील अभी हम लोग वेट करेंगे, ठीक है, देखते किस तरीके से आज हम लोग प्लान बनाते हैं मार्केट में। चार्ट को मैं आप लोगों को टेलीग्राम में दे देता हूँ एज एजुकेशन पर्पस के लिए, आप लोग लर्निंग कीजिए। टेलीग्राम अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए मैंने चार्ट को आप लोगों को टेलीग्राम में दे दिया है, आप लोग लर्न कीजिए मार्केट में, Live Market में लर्न करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो टाइम हो रहा है 9:43, यहाँ पे एक बुलिशनेस के साथ मार्केट ऊपर जाना चाह रहा है, ऑलमोस्ट हम लोगों के लेवल के आसपास में जा रहा है मार्केट। एंड यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो गैप फीलिंग वाला एरिया भी है, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर सकता है मार्केट। ये लेवल के आसपास में ना थोड़ा बहुत मार्केट में डिसीजन वगैरह क्रिएट हो सकता है कि मार्केट को क्या प्लान करना है, क्या मार्केट को एक लोअर हाई प्लान करना है या फिर मार्केट कुछ डिसीजन वगैरह प्लान करे। जो भी प्लान करेगा हम ही लोगों के इसी लेवल से प्लान करना चाहिए। अगर हम लोगों का ये टेक्निकल वैलिड हुआ तो ये जरूर यहाँ पे इसको रिस्पेक्ट करेगा। यहाँ पे कुछ कुछ देखिए कंडीशंस आप लोगों को समझना जरूरी है। सबसे पहले आप लोग ये ध्यान रखिए कि मार्केट यहाँ पे थोड़ा बहुत साइडवे में है, साइडवे थोड़ा बहुत यहाँ परफॉर्म कर रहा है, सपोर्ट लेते ऊपर जा रहा है मार्केट, कोई भी ट्रेंड अभी फिलहाल नहीं है। एंड यहाँ पे मार्केट इस लेवल के आसपास में फिलहाल आया हुआ है, एक कंफ्यूजिंग जोन में आ चुका है मार्केट। अब जो भी डिसीजन होगा मार्केट का इसी लेवल से मार्केट का होने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। मे बी ये पॉइंट हम लोगों का जो है लोअर हाई भी बन सकता है, इसके ब्रेकआउट पे ही मार्केट यहाँ पे बुलिशनेस की तरफ थोड़ा बहुत ऊपर जो है ये सब लेवल को अचीव वगैरह करे। सो हम लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना होगा, ठीक है। देखते हैं किस तरीके से प्लान वगैरह करते हैं हम लोग। चार्ट को टेलीग्राम में आप लोगों को मैं दे देता हूँ वन से मिनट। देखिए मार्केट बहुत ज़्यादा फास्ट बिहेव करता है ना, यहाँ पे थोड़ा बहुत रिजेक्शन लेना भी मार्केट ने स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। पुट का पोजीशन अगर हम लोग बनाते हैं एक छोटे से एसएल के लिए बन सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे पुट ऑप्शन अगर आप देखेंगे तो 47 का प्राइस चल रहा है ट्रेडर्स, 20,100 का। चार्ट को भी देख लेंगे एक बार हम लोग। वन से मिनट बहुत तेज़ी से मार्केट नीचे गिर जा रहा है, ठीक है। चार्ट को देखेंगे 5 मिनट पे तो यहाँ पे थोड़ा बहुत मे बी ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी है और ज़्यादा, लेकिन ध्यान रखना होगा ये जो एरिया है ना थोड़ा बहुत यहाँ पे इनडिसीजन वाला एरिया है। मतलब यहाँ से अगर हम लोग सेलिंग में चले जाएंगे तो नीचे में फिर मार्केट को एक सपोर्ट मिलेगा, ठीक है। थोड़ा बहुत अगेन ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, तो प्रीमियम वगैरह डीके होकर हम लोग को पुट ऑप्शन में लॉस वगैरह भी दे सकता है मार्केट। इसलिए डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे पुट ऑप्शन में नहीं जाएंगे। हो सकता है मार्केट बहुत ज़्यादा नीचे भी गिर जाए लोअर हाई बना के, लेकिन मैं प्लान कर रहा हूँ कि कॉल साइड का ही कोई प्लान करने का, अगर इसका ब्रेकआउट वगैरह होता है तो ठीक है। पुट में जाना थोड़ा बहुत तो देखिए थोड़ा सा रिस्की है, ऊपर जाना चाह रहा है, देख लेते हैं कैंडल्स भी सपोर्ट कर रहा है, बस वही दिक्कत है ना, ऊपर में बहुत सारा यहाँ पे स्पेस भी नहीं है। देखते हैं किस तरीके से मार्केट यहाँ पे प्ले आउट हो रहा है। कॉल के चार्ट का प्राइस कितना चल रहा है, 132। हाँ ठीक है, कॉल में हम लोग यहाँ पे पोजीशन दो लॉट में बनाने का ट्राई करेंगे। 13,000 का लग रहा है यहाँ पे कैपिटल। इस लेवल को प्रॉपर ब्रेकआउट देना दीजिए, वरना हम लोग फंस जाएंगे यहाँ पे, ठीक है ना, बस वही दिक्कत है। स्टॉप लॉस एटलीस्ट इस लेवल के नीचे में आ जाए तो सही रहेगा। थोड़ा सा वेट कीजिएगा, सपोर्ट कर रहा है मार्केट यहाँ पे ऊपर जाने के लिए, पॉजिटिवनेस कुछ शो होने दीजिए, उसके बाद कुछ प्लान करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ब्रेकआउट देने का तैयारी तो कर रहा है, लेने का प्लान कर रहे हैं हम लोग। छोटा सा एसएल रहेगा, बस खाली ट्रैप ना हो जाए हम लोग। देखिए ट्रैपिंग से कोई बच नहीं पाएगा। वैसे भी प्रीवियस में ना यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रेजिस्टेंस एरिया के आसपास में ही है, तो गलत होने की भी संभावना हो सकती है हम लोगों की, लेकिन प्राइस भी अच्छा नहीं मिलेगा ना, बस वही दिक्कत है एक। ले लेते हैं, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। किस तरीके से मैनेज करना है, ऊपर में ही ले लिए हम लोगों ने। देखिए ट्रेड को मैनेज करना ही बहुत बड़ी बात है, लेना बड़ी बात नहीं है, ठीक है।
नहीं लेंगे तो फिर लोग बोलेंगे कि सर आप ट्रेड नहीं ले रहे हैं। ध्यान रखिएगा, लेना बड़ी बात नहीं है, लेने के बाद आप किस तरीके से उसको मैनेज करते हैं वो बड़ी बात है, ठीक है। कितना आप लॉस प्रॉफिट ले रहे हैं मार्केट से। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ऊपर के लेवल में कुछ कुछ हम लोगों का जो है सीलिंग खड़ा है, बस वही चीज़ थोड़ा बहुत डाउट है। ये एक सीलिंग यहाँ पे है मार्केट का, इसको मार्कआउट कर लीजिए। देखिए साइडवे मार्केट में थोड़ा बहुत ऐसा ही होता है थोड़ा, आप कुछ नहीं कर सकते। ट्रेंडिंग मार्केट में ट्रेड करने का मजा अलग होता है, लेकिन ये सब थोड़ा रेंज बाउंड के मार्केट में ना मार्केट थोड़ा सा फंसा के रख देता है, ठीक है, लॉस वगैरह देगा। इस लेवल के नीचे में आ जाए तो मे बी हम लोग स्क्वायर अप भी कर देंगे, ज़्यादा लॉस वगैरह नहीं लेना है हम लोगों को, ऐसे मार्केट में अपने कैपिटल को प्रोटेक्ट करना है। बहुत अलग टाइप का कैंडल्स यहाँ पे क्रिएट हो गया है थोड़ा। एक लॉट को मैं सबसे पहले तो निकालूंगा, ठीक है, एक मिनट, एक लॉट को मैं निकाल रहा हूँ यहाँ से। आप लोग कैंडल्स देख सकते हैं, इस टाइप का कैंडल्स बनेगा तो कौन क्या कर सकता है बताइए, कौन क्या करेगा। अगर ऐसा कैंडल बन जाएगा थोड़ा तो बताइए कौन क्या कर सकता है। Live Market के दौरान आप लोग भी जब, अ, पोजीशन वगैरह बनाते हैं, बताइएगा कमेंट करके, ट्रैपिंग में पड़ते हैं कि नहीं पड़ते हैं? पड़ते हैं ना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि खाली आप ही लोग ट्रैप हो जाते हैं, हम लोग भी ट्रैप होते हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं आप लोग किस तरीके से मार्केट ने बिहेव कर दिया। चलिए स्क्वायर ऑफ कर देते हैं एक लॉट जो बचा हुआ है। पहले हम लोगों ने एक लॉट हटा दिया, अभी एक और लॉट हटा दिया हम लोगों ने। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट से फाइट नहीं करना है। मुझे ये चीज़ पता है जब लॉसेज वगैरह होते हैं तो थोड़ा बहुत गुस्सा भी आता है कि नहीं यहाँ पे वेट करना चाहिए था, नहीं लेना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, अपने मन को शांत रखिए। लॉस एंड प्रॉफिट हम लोगों का ट्रेडिंग का ही पार्ट है, तो अगर प्रॉफिट हो रहा है तो लॉसेस भी होंगे। कई मंथ ऐसे भी आते हैं जहाँ पे हम लोग लॉसेस में भी जाते हैं, तो लॉसेस से घबराना नहीं है, अपने एनालिसिस पे ही फोकस कीजिएगा, ठीक है। हम लोग फ्यूचर का प्रेडिक्शन निकाल रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी बात होती है। वेट करेंगे हम लोग, कोई प्लान नहीं करने वाले हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं किस तरीके से हम लोग ट्रैप हुए मार्केट में। लेवल का ब्रेकआउट दिया था, देखने में लग रहा था कि हाँ बहुत ईजिली मार्केट जाएगा ऊपर, एंड यहाँ पे कैंडल भी सपोर्ट कर रहा था। अगर आप देखेंगे बाइंग बाइंग बाइंग, ये देखिए व्हाट इज दिस, क्या है सर, ये बाइंग ही है ना। अब यहाँ पे जो सेलर्स थे क्या वो यहाँ पे क्वांटिटी ऐड करेंगे, उसकी थोड़ी प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है ना। तो इसीलिए हम लोगों ने जो काम किया वो गलत काम नहीं किया सर। अब मार्केट ने हम लोगों के साथ ऐसा बिहेव कर दिया, एक ट्रैपिंग वाले जोन में हम लोगों को फंसा दिया, उसमें हम लोगों की गलती नहीं है, हो जाती है। अभी हो सकता है मार्केट यहाँ से अगेन ऊपर चले जाए, तो आपको अफसोस नहीं करना है, ओके। वेट करेंगे हम लोग, थोड़ा सा अपडेट करता हूँ मैं आप लोग, ऑब्जर्व कीजिए आप लोग मार्केट को थोड़ा सा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगेन किस तरीके से मार्केट बिहेव कर रहा है, ठीक है। सब कुछ देखिए आप ही लोगों के सामने में है, आप लोग खुद देखिए कि किस तरीके से मार्केट बिहेव कर रहा है। जैसे ही यहाँ पे सेलिंग एक्टिविटी है फिर दोबारा से बाइंग, सेलिंग दिखाने की कोशिश किया फिर दोबारा से बाइंग, है ना। अभी अगर दोबारा से इस लेवल का ब्रेकआउट होगा तो मे बी थोड़ा बहुत बुलिशनेस मार्केट में आ सकता है। अब उसके बाद भी अगर बुलिशनेस नहीं शो किया मार्केट ने तो समझ लीजिएगा आज किसी भी कीमत पे टेक्निकल वालों को मार्केट नहीं पैसा देना चाह रहा है, ठीक है।
चलिए वेट करेंगे हम लोग, देखते हैं अगर एक और लॉट ऐड करना हुआ, अगर लेवल का प्रॉपर ब्रेकआउट होता है तो फिर हम लोग प्लान करेंगे ओनली एक लॉट के साथ में अब, ठीक है। एक लॉट में कितना मार्जिन लग रहा है हम लोगों का? ओनली 6700, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ट्रेडर्स, हो जाती है गलतियां, लॉसेस से घबराना नहीं है। लेवल का ब्रेकआउट हुआ, दोबारा से एक कॉल ऑप्शन लिया हम लोगों ने। मुझे यहाँ पे निकालना पड़ा क्योंकि यहाँ पे शो किया गया कि हेवी सेलिंग मार्केट में आने की प्रोबेबिलिटी है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ओके, हम लोग ट्रैप हुए मार्केट में, ये हम लोग एक्सेप्ट करते हैं। दोबारा से देखिए ब्रेकआउट दे रहा है यहाँ पे, तो इस स्टेट को मैं थोड़ा सा होल्ड करूंगा, मैक्सिमम यहाँ तक के आसपास में इसे लगाऊंगा मैं, या फिर थोड़ा सा नीचे यहाँ तक के आसपास में, ठीक है। बहुत लोग बोलेंगे सर यहाँ पे तो सपोर्ट था, आप इससे नीचे लगाते नहीं। सर आप मेरी बात सुनिए, अगर मैं यहाँ तक लगाता ना तो मेरा लॉसेस में भी ढाई हज़ार तीन हज़ार में चला जाता। तो प्रॉफिट के टाइम में कम प्रॉफिट ले रहे हैं एंड लॉसेस के टाइम में बड़े बड़े लॉसेस ले रहे हैं ना, तो ये चीज़ नहीं करनी है। वेट करेंगे हम लोग यहाँ पे फुल पॉजिटिव कैंडल के साथ। अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, this is look like a heavy buying candle. अगर फिर भी नहीं जा पाया ऊपर तो मार्केट देने के लिए नहीं लेने के लिए आया था, ठीक है। वेट करेंगे हम लोग। सो टाइम हो रहा है 10:48, आप देख सकते हैं कैसा बिहेव कर रहा है मार्केट, बिल्कुल भी देने के मूड में नहीं है। सो अपने ट्रेड को हम लोग स्क्वायर ऑफ करने का ही प्लान करेंगे, बस थोड़ा सा वेट कर जाएंगे। अगर सपोर्ट ले लिया इस लेवल से तो ठीक है, अगर नहीं लिया तो हम लोग अपने ट्रेड को स्क्वायर ऑफ करके मार्केट से बाहर हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे मार्केट में लॉसेस वगैरह हो जाते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं ट्रेडर्स हम लोग। देखिए ट्रैप वगैरह भी हम लोग हुए, मार्केट ऊपर भी मूव किया, फिर मार्केट यहाँ पे साइलेंट हो गया। देखिए जो बंदा ट्रेड करता है ना, वो आपको ट्रेडिंग के डिफिकल्टीज के बारे में बता सकता है कि मार्केट में किस तरीके से मूवमेंट वगैरह आता है। लेकिन जो ट्रेड नहीं करता है Live Market में, या फिर जो लोग लाइव में आके सिर्फ बोलते रहते हैं कि यहाँ से ऐसा होगा वहां से वैसा होगा, लेकिन वो ट्रेड नहीं करेगा ना तो उसके साइकोलॉजी समझ में ही नहीं आएगी। इसलिए आप लोगों के साथ मैं हमेशा से ट्रेड शेयर करता हूँ ताकि आप लोग Live Market के दौरान Live Market में लर्निंग लिया कीजिए, क्योंकि यही एक मेन लर्निंग होता है, बाकी सब बकवास है, किसी काम का नहीं है। वेट करेंगे हम लोग थोड़ा सा। ट्रेडर्स टाइम हो रहा है ग्यारह बज के पाँच मिनट। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल भी मार्केट जो इंटरेस्टेड नहीं है हम लोगों को आज पैसा देने के लिए। सो बेहतर यही रहेगा कि अपने ट्रेड को हम लोग स्क्वायर ऑफ कर दें। ऊपर का जो एनालिसिस हम लोगों ने यहाँ पे किया था वो बहुत सॉलिड एनालिसिस था, लेकिन थोड़ा बहुत मार्केट ऊपर नीचे बिहेव कर रहा है, इसी के कारण हम लोगों को यहाँ पे ऑप्शन में थोड़ा बहुत प्रीमियम डीके भी हो रहा है एंड थोड़ा बहुत ट्रैपिंग सिचुएशन भी है यहाँ पे, इसीलिए मैं इस ट्रेड को जो है स्क्वायर ऑफ कर देता हूँ। ठीक है, लॉस बुक किया मैंने, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मल्टीपल कंफर्मेशन हम लोगों को मिल रहे थे बाइंग के लिए। अगर आप देखेंगे ना तो मल्टीपल यहाँ पे कंफर्मेशन हम लोगों को मिले थे, फुल ऑफ कंफर्म थे हम लोग कि इजीली मार्केट ऊपर का लेवल दिखा सकता है। एंड यहाँ पे मल्टीपल बाइंग एक्टिविटी भी हम लोगों को देखने को मिल रही थी कि मार्केट में कितने ज्यादा बायर्स एक्टिवली यहाँ पे इंटरेस्टेड हो रहे हैं। एंड यहाँ पे सपोर्ट में भी बाइंग एक्टिविटी ही शो हुई, यहाँ पे भी सेलिंग एक्टिविटी शो किया गया लेकिन बाइंग एक्टिविटी शो हुई। इतने सारे बाइंग एविडेंस होने के बाद भी मार्केट ऊपर नहीं जा पाया। इससे ये समझ में आता है कि आप जो भी एनालिसिस करते हैं ना, चाहे आपका एनालिसिस आप जितना भी कॉन्फिडेंस है उस ट्रेड में, गलती से भी लॉट इंक्रीज मत कीजिएगा, वरना भारी नुकसान आप कर देंगे। देखिए, मैं आप लोगों के लिए लाइव ट्रेड करता हूँ। लाइव ट्रेड में मैं आप लोगों को ऐसी बहुत सारी डिफिकल्टीज के बारे में समझाने का ट्राई करता हूँ Live Market के दौरान कि क्या क्या डिफिकल्टीज हम लोगों के सामने में आ सकती है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो समझते हैं, सीखते हैं, वो जानते हैं कि हाँ Live Market में इतना डिफिकल्ट होता है एक ट्रेडर को काम करना। एंड एक और चीज, जितने भी लोग लाइव में भी आके बताते हैं ना कि यहाँ से ये होने वाला है, वहां से वो होने वाला है, एक बात हमेशा ध्यान में रखिएगा, चलती गाड़ी में आप गाड़ी के पार्ट्स को रिपेयर कर रहे हैं एंड एक बंद गाड़ी में गाड़ी के पार्ट्स को रिपेयर कर रहे हैं। लाइव में आके बोलना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आप ट्रेड नहीं कर रहे हैं, आप ओनली बता रहे हैं लोगों को। लोग फंस जाते हैं इन सब चीजों पे। ट्रेड करके आप खुद दिखा सकते हैं कि आपकी साइकोलॉजी कैसी बन रही है, आपका साइकोलॉजी कितना पावरफुल है। तो इन सब चीजों पे मत फंसिएगा कभी भी कि वो बंदा बहुत बेस्ट एनालिसिस करता है। एनालिसिस आपका भी सही होता होगा, लेकिन Live Market के दौरान आपकी साइकोलॉजी कैसी आ रही है वो इंपॉर्टेंट है कि आपने किस तरीके से यहाँ पे डिसीजन प्लान किया। इसलिए लाइव में आके बकवास करना एंड चलती मार्केट के साथ में ट्रेड लेके उस ट्रेड को दिखाना कि क्या क्या डिफिकल्टीज आई आज के दिन में। एंड हम लोग यहाँ पे एक फ्यूचर प्रिडिक्ट कर रहे हैं ना, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट तो कुछ भी नहीं है, तो इसीलिए जितना हो सके अपने लॉसेस को यहाँ पे लिमिट में कीजिए। Loss and profit part of the business है हम लोगों की ट्रेडिंग का। अगर प्रॉफिट हो रहा है तो लॉसेस भी होंगे आपको। ओवर ट्रेडिंग से बचिएगा, कभी भी ओवर ट्रेडिंग मत कीजिएगा। मैक्सिमम एक या दो ट्रेड कीजिएगा। यहाँ पे मैंने दो ट्रेड ही प्लान किया। मैंने यहाँ पे कॉल ऑप्शन में बनाया पोजीशन। मेरा प्लान था कि मार्केट ऊपर ही जाता रहे, फिर भी मैं यहाँ पे स्क्वायर ऑफ नहीं करूंगा जब तक ऊपर के लेवल तक ना चले जाए। लेकिन यहाँ पे मार्केट की एक्टिविटी को देख के लग रहा है बिल्कुल मार्केट देने के लिए इंटरेस्टेड नहीं है, मार्केट फॉल कर रहा है फिर ऊपर जा रहा है। ऐसा बिहेव हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको हमेशा बच के रहना है एंड सही से प्लान आउट करना है मार्केट को। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। मिलते हैं एक नेक्स्ट स्टेट के साथ में, एक न्यू एजुकेशन के साथ में। Thank you so much for watching this video. Have a nice day.